जुन्संक्या नियंत्रण को लेकर बीजेपी नेता अक्सर ऐसे बयान बाजी करते हैं जिसे लेकर सियासी बखेडा खड़ा हो जाता है मुए बसब की सर्मनन सोनवाल सरकार ने भी ऐसा ही कदम उठाया है जिस पर सियासी पारा गर्मान आता है तो क्या है वो फैसला आएए देखते हैं इस साथ स्वदंद्रता दिवस के मौके पर लाल किले की प्राचीर से प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी ने जुन संख्या वृद्धी की और लोगों का ध्यान खीचा था और इस पर चुंता जाहिर करते हुए कहा था कि हमें आने वाली पीडी के लिए सोचना होगा सेमित परिवार के साथ ही देश का भला होगा यहां तक कि उन्होंने तो छोटे परिवार को देश भक्ती से भी जोड़ दिया था पियम मोरी के इस अपील पर अब असम की सर्वानन सोनवाल सरकार ने एक कदम आगे बढ़ाया है दरसल असम की कैमिनेट ने एक फैसला लिया है कि एक जनवरी 2021 से उन व्यक्तियों को सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी जिनके दो से ज्यादा बच्चे है सरकार की तरफ से इसे जनसंख्या नियंतरन के दिशा में उठाया गया एहम कदम बदाया जा रहा है आपको बतादे कि सतंबर 2017 में ही असम मिधान सभा ने जनसंख्या और महिला सशक्ति करण नीती को पास किया था इस नीती के तहट सरकारी नौकरी के वे आवेदग जिनके दो बच्चे हैं वो ही नौकरी के लिए योग्य होंगे इसके अलावा मौझूदा सरकारी कर्मशारियों को भी सकती से दो बच्चों के नीती का पालन करने का प्रावधान किया है गौरतलब है कि देश के कई राज्यों में भी ऐसा कानून है जहां दो से जाता बच्चे होने पर पंचाय चुनाव लड़ने की मना ही है इन में उत्राखंड मध्यप्रदेश शत्तिसकर का नाम शामिल है लेकिन सोनवाल सरकार ने तो सरकारी नौकरी के लिए फर्मान सुना दिया जिसे लेकर माना जा रहा है कि इस पर सियासी पारा गर्मा सकता है डिविलाइफ के रिपोर्ट